आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो बच्चों, एक क्वेश्चन दिया गया हमें, a beaker containing 0.01 moles of C12H22O6 O11, इसको बोलते हैं sucrose, in 100 gram H2O, 100 gram of H2O, 100 gram H2O में 0.0 मोल क्या, 01 मोल में क्या मिलाया गया है, सुक्रोज मिलाया गया, ठीक है, एक सॉल्यूशन बना दिया। And a beaker containing 0.02 moles of sucrose in 100 gram of water, एक और सॉल्यूशन है जिसमें क्या है, जिसके, जिसमें 100 ग्राम पानी में 0.02 मोल सुक्रोज मिलाया गया है। Are placed in a chamber and flow to equilibrate, मतलब क्या हुआ, अलग अलग जो अपने पास जो सॉल्यूशन थे उन दोनों को एक चैम्बर में रख दिया और दोनों को मिक्स होने दिया गया, ठीक है। इक्विलिब्रिएट यानी जब इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाए, जब इनका क्या है जो ऑस्मो, ऑस्मोसिस है वो बंद हो जाए, ठीक है। What is the concentration mole fraction पूछा गया, what is the concentration mole fraction of sucrose in the resulting solution, जो फाइनल जो सॉल्यूशन बनेगा उसमें आ, जो सुक्रोज है उसके mole fraction क्या होंगे, ठीक है। क्वेश्चन की लैंग्वेज लेंदी है थोड़ी सी, बाकी क्वेश्चन अपने पास छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों। कुछ इस तरीके से है ये क्वेश्चन। देखो कि अपने पास इसमें 100 ग्राम वाटर है, 100 ग्राम वाटर, ठीक है, इसमें मिलाया गया है 0.01 मोल सुक्रोज। सुक्रोज का फॉर्मूला है C12H22O11, ठीक है। और एक और कंटेनर लिया गया है जिसके अंदर क्या है, सेम कंडीशन है, बस खाली मोल्स ऑफ सुक्रोज डिफरेंट है। 100 ग्राम वाटर है, 100 ग्राम वाटर है और इसके अंदर क्या मिलाया गया है, इसके अंदर मिलाया गया है 0.02 मोल सुक्रोज, यानी C12H22O11, ठीक है। ये दोनों मिला दिया। अब दोनों को क्या किया, एक बड़े कंटेनर में दोनों को मिक्स करने के लिए छोड़ दिया गया, दोनों को एक बड़े कंटेनर में मिक्स करने के लिए छोड़ दिया। तो मिक्सिंग के बाद क्या होगा, सारे पार्टिकल आपस में मिक्स होंगे कंप्लीटली और एक इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश करेंगे। और इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश होने के बाद जो सॉल्यूशन बना है उस सॉल्यूशन में जो सुक्रोज है उसका mole fraction पूछा गया है। देखो बच्चों क्या होगा इसमें, सबसे पहली बात जो मोल्स ऑफ सॉल्यूट है वो तो चेंज होने नहीं है। मोल्स ऑफ सॉल्यूट यानी 0.1 मोल सुक्रोज इससे 0.02 मोल सुक्रोज इससे मिला, वो तो कांस्टेंट रहेंगे। तो आप N of sucrose C twenty two H sorry C twelve H twenty two O eleven that will be, ये तो फिक्स है 0.01 प्लस 0.02, तो जो इक्वल आ जाएगा 0.03 के, ये इक्वल मोल्स आ गए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, moles of H two O find करना है। एच टू ओ फाइंड कैसे करें, वेट ऑफ एच टू ओ कितना है, 100 ग्राम तो पहले वाले से, 100 ग्राम दूसरे वाले से, तो 200 gram divided by its molecular weight 18। तो यहाँ से आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये वैल्यू मिलेगी आपको 11.11, ठीक है बच्चों। तो जब आपको टोटल मोल पूछा जाए तो कितने बोलोगे, एन टोटल, तो कितना आएगा 11.11 प्लस, सॉरी ये प्लस पॉइंट जीरो थ्री, ये वैल्यू आप बोलोगे तो इसको आप कितना बोल दोगे, ये वैल्यू जो है हमारे पास ये आएगी 11.14, 11.14। तो आपको mole fraction ऑफ सुक्रोज पूछा गया है, mole fraction ऑफ सुक्रोज जो कि आप कितना बता दोगे, आप लिखोगे यहाँ पर point zero three divided by eleven point one four. तो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करोगे तो मोल्स ऑफ सुक्रोज आपको मिल जाएंगे point zero zero two six nine. ये हमारा फाइनल आंसर रहेगा बच्चों।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।